हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करते हैं माइक्रो प्रोपोगेशन की। तो माइक्रो प्रोपोगेशन का दूसरा नाम क्या होता है? TISSUE CULTURE होता है। ये टॉपिक टेंथ और ट्वेल्थ में बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है और ये class 10th और ट्वेल्थ के बोर्ड एग्ज़ाम्स में ज़्यादातर पूछा जाता है। तो class 10th और ट्वेल्थ में ये टॉपिक जो है आपका थ्री मार्क्स का आता है। कोई भी बोर्ड हो, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड से हो, आईसीएसई बोर्ड में हो या यूपी या कोई भी स्टेट बोर्ड हो, तो सभी बोर्ड्स में क्या होता है, ये माइक्रो प्रोपोगेशन या TISSUE CULTURE टॉपिक पूछा जाता है। तो आज हम शुरू करते हैं micropropagation kya hota h। माइक्रो प्रोपोगेशन यहाँ पर लिखा हुआ है, माइक्रो प्रोपोगेशन। माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल, माइक्रो का मतलब क्या होता है? स्मॉल, और प्रोपोगेशन का मतलब होता है पार्ट्स। पहली चीज़ तो इसको समझ लीजिए, पार्ट्स यानी स्मॉल पार्ट्स। तो स्मॉल पार्ट की हेल्प से हम क्या करेंगे, प्लांट को ग्रो करने का मेथड जो है वो सीखेंगे। तो प्लांट को ग्रो करने का मेथड क्या है? माइक्रो प्रोपोगेशन या फिर TISSUE CULTURE इसको हम लोग बोलते हैं, TISSUE CULTURE. तो एग्जाम में कंफ्यूज नहीं होना है, अगर TISSUE CULTURE पूछा जाए या माइक्रो प्रोपोगेशन पूछा जाए तो टॉपिक एक ही है, मेथड एक ही है। तो माइक्रो मीन्स स्मॉल और प्रोपोगेशन का मतलब होता है पार्ट्स। पार्ट्स कौन से हो सकते हैं? स्टेम हो सकता है, रूट हो सकती है, लीफ हो सकती है। तो ये क्या होते हैं, पार्ट्स होते हैं जिनका हम यूज़ करते हैं। तो हम शुरू करते हैं सबसे पहले tissue culture. Term tissue culture जो टर्म है उसको किसने दिया, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो वो दिया अमेरिकन पैथोलॉजिस्ट, अमेरिका के एक पैथोलॉजिस्ट थे जिनका नाम क्या था, मॉन्ट्रोस थॉमस बुरोज, ये उनका नाम था, जिन्होंने सबसे पहले क्या किया था, TISSUE CULTURE यानी शब्द का इस्तेमाल किया था, वर्ड का यूज़ किया था, टर्म का। क्या होता है अगर कोई पूछता है माइक्रो प्रोपोगेशन TISSUE CULTURE की डेफिनेशन बताइए, तो बहुत सिंपल है, आपको इतना से ध्यान देना है। माइक्रो प्रोपोगेशन, माइक्रो प्रोपोगेशन क्या है, एक टेक्निक है। इस टेक्निक में हम क्या करते हैं, प्लांट की सेल्स लेते हैं, प्लांट की टिश्यूज़ लेते हैं, प्लांट के ऑर्गन्स लेते हैं, पार्ट्स लेते हैं, तो उन सारी चीज़ों को, सेल्स को, टिश्यूज़ को, ऑर्गन या पार्ट्स को हम लोग क्या कहते हैं, एक्स प्लांट कहते हैं। और ये एक्स प्लांट को हम लोग क्या करते हैं, ग्रोन करते हैं टेस्ट ट्यूब में, आर्टिफिशियल कल्चर मीडियम में। आर्टिफिशियल कल्चर मीडियम को हम टेस्ट ट्यूब में लेते हैं, तब जाकर क्या करते हैं हम लोग इस प्रोसेस को डेवलप करा पाते हैं, यानी प्लांट को इस प्रोसेस की हेल्प से डेवलप करा पाते हैं। कब किस में करते हैं हम लोग, टेस्ट ट्यूब में करते हैं। टेस्ट ट्यूब के अंदर जो भी प्रोसेस किया जाता है उसको इनविट्रो कहा जाता है। ठीक है, तो ये तो हो गई डेफिनेशन। अब हम बात करते हैं मेथड यूज फॉर माइक्रो प्रोपोगेशन। कौन कौन से मेथड हैं जिनका इस्तेमाल माइक्रो प्रोपोगेशन में किया जाता है या कौन कौन से स्टेप्स होते हैं। तो ज़्यादा स्टेप्स नहीं है, ये आप स्टेप समझ लीजिए। पहला है, फर्स्ट स्टेप की मैं बात करता हूँ यहाँ पे। कोई भी प्लांट है, प्लांट में दो पार्ट होते हैं, आपको मालूम होगा। एक पार्ट होता है नीचे का जो पार्ट होता है वो रूट पार्ट होता है और ऊपर का जो पार्ट होता है उसको शूट पार्ट कहते हैं। ठीक है, तो प्लांट के पार्ट, प्लांट का कोई भी हम पार्ट ले लें, शूट ले लें, कोई भी शूट का एक पार्ट ले लें, शूट में आप चाहे रूट ले लें, चाहे स्टेम ले लें या लीफ, कोई भी प्लांट का एक पार्ट ले लेंगे। तो जो प्लांट का पार्ट लिया जाता है उसको क्या कहा जाता है, लिखा है when a small piece of tissue, small piece लेंगे किसकी हम, टिश्यू की, फ्रॉम शूट टिप, इस शूट टिप का छोटा सा टुकड़ा लेंगे और उसको हम क्या करेंगे, प्लांट को कल्चर करेंगे। तो उसको क्या, उस प्लांट के पार्ट को क्या कहा जाएगा, एक्स प्लांट कहा जाएगा। यानी ये जो पौधा है इसके छोटे छोटे टुकड़े या कोई भी पार्ट इसका टुकड़ा हम ले लेंगे तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, एक्स प्लांट कहेंगे। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप होगा। जब इस टुकड़े को हम लेंगे, प्लांट के पार्ट से तोड़ लेंगे, छोटा सा ये टुकड़ा अगर मान लेते हैं हम कट कर लेते हैं तो ये टुकड़ा हमने ले लिया। अब क्या करेंगे सेकंड स्टेप में, ये हमारा सेकंड स्टेप है। ये हमारी जो आप देख रहे हैं इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टेस्ट ट्यूब बोलते हैं। ये हमने क्या ले ली भाई, टेस्ट ट्यूब्स। ये सारी क्या है हमारी, टेस्ट ट्यूब्स हैं। तो टेस्ट ट्यूब में हमने क्या किया, न्यूट्रिएंट मीडियम जो ग्रीन कलर का आपको यहाँ इसमें दिख रहा है वो क्या है, ग्रीन कलर का जो है ये जो लिक्विड भरा हुआ है इसमें ग्रीन कलर का, वो हमारा क्या है, न्यूट्रिएंट मीडियम है। इस न्यूट्रिएंट मीडियम में हमने क्या किया है, shoot tip, cell from shoot, जो भी ये शूट टिप लेते इसके टुकड़ों को हमने क्या किया, जो रेड रेड के आपको टुकड़े दिख रहे हैं उनको हमने क्या किया, इस टेस्ट ट्यूब में डाल दिया गया है। तो क्या हुआ, जो एक्स प्लांट तोड़ा उस एक्स प्लांट को हमने यहाँ पे डाला। तो एक्स प्लांट को हम क्या करेंगे, ग्रोन करेंगे किसमें, न्यूट्रिएंट मीडियम। जो भी न्यूट्रिएंट मीडियम हमने डाला उसमें क्या होगा, एक्स प्लांट जो होगा, जो भी पार्ट होगा वो क्या करेगा, ग्रो करेगा। कि कैसे ग्रो करेगा, क्योंकि उसको ग्रो करने के लिए न्यूट्रिएंट चाहिए। तो जो भी नेसेसरी न्यूट्रिएंट हैं, हार्मोन्स हैं, वो अंडर स्टेराइल कंडीशन पर क्या होगा, इसको अवेलेबल कराए जाएंगे शूट टिप के पार्ट को इस टेस्ट ट्यूब में अंदर।
नेक्स्ट पार्ट जो है, थर्ड पार्ट में बात करते हैं, थर्ड स्टेप में ये हमारी क्या है, टेस्ट ट्यूब है। इस टेस्ट ट्यूब में जो भी ये एक्स प्लांट के जो पार्ट थे जो ग्रोन करे हैं न्यूट्रिएंट मीडियम मिलने की वजह से, हार्मोन मिलने के लिए, उनमें क्या हो जाती है, ग्रोथ हो जाती है। तो यही जो छोटे छोटे जो शूट टिप के जो सेल्स थी वो सेल क्या हो जाएंगी, ग्रो के थोड़ी बड़ी हो जाएंगी, उनको हम लोग क्या कह देंगे, कैलेक्स कह देंगे। उनको हम लोग क्या कहते हैं, कैलेक्स कहते हैं। Cell grow into an unorganised mass under calyx. तो जो वो सेल्स थी वो क्या हो जाएंगी, ग्रो हो जाएंगी, और ग्रो हो जाएंगी तो कोई बड़े साइज़ में होगी, कोई छोटे साइज़ में, इस तरह वो क्या हो जाएंगी, ग्रो होना शुरू हो जाए। तो अनऑर्गेनाइज्ड मास में जब सेल ग्रो होती है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, कैलेक्स कहते हैं। नेक्स्ट स्टेप में आते हैं हम लोग, फोर्थ स्टेप है हमारा, ये हमारी क्या है भाई, टेस्ट ट्यूब है। तो इस टेस्ट ट्यूब में क्या हुआ कि जो भी हमारे कैलस वाले जो ये पार्ट्स थे कैलस, तो किस पीस है ये कैलेक्स की, तो ये पीस जो है इसमें क्या हो रहा है, न्यूट्रिएंट मीडियम है, प्लांट हार्मोन्स हैं इसमें, और ये पीस जो है कैलेक्स की वो क्या हो रही है, और ज़्यादा ग्रो होना शुरू हो रही हैं। तो इसमें क्या करते हैं हम लोग, कैलस के जो पार्ट्स होते हैं उनको हम लोग ट्रांसफ़र कर देते हैं किसी दूसरे मीडियम में जहाँ पर प्लांट हार्मोन्स होते हैं। और क्या होता है, लिखा है callus part are transfer to another medium containing different combination of plant hormone, यानी दूसरे हार्मोन जो होंगे न्यूट्रिएंट मीडियम में, उसमें क्या करेंगे हम, कैलस के पार्ट को ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद क्या होगा, फिफ्थ स्टेप में, फिफ्थ स्टेप में क्या होगा, ये जो कैलस वाले जो पार्ट थे इनमें जो डिफरेंट हार्मोन्स मिलाए गए थे, जिसकी वजह से क्या हुआ, इस कैलस में क्या हो जाएंगी, नीचे क्या हो जाएगा, रूट डेवलप होना शुरू हो जाएंगे। ये देख रहे हैं, यही जो कैलस था इसमें से धीरे धीरे क्या है, रूट डेवलप हो गई और ऊपर क्या हो गया, शूट पार्ट डेवलप होना शुरू हो जाता है। तो ये जब जिस तरह जब रूट डेवलप हो जाती है और ऊपर शूट पार्ट डेवलप हो जाता है, तो उसको हम शूट पार्ट को हम लोग जो दोनों चीज़ें जब डेवलप हो जाती हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्लांटलेट बोल देते हैं। तो सेल्स डिफ्रेंशिएट, तो सेल जो होती, जो कैलस वाली जो पीस जो सेल थी वो क्या हो गई, डिफ्रेंशिएट हो गई, किसमें, रूट पार्ट में और शूट पार्ट में। तो यहाँ पे लिखा है cells differentiate into root and shoot and plantlet are formed. तो क्या होगा, जब रूट और शूट जब डेवलप हो जाएगी प्लांट सेल में तो क्या होगा, कुछ समय के बाद प्लांटलेट बन जाएगा। और जब प्लांटलेट डेवलप हो जाता है, रूट और शूट पार्ट जब दोनों ही चीज़ें जब आ जाती हैं, तो कुछ दिनों के बाद हम लोग क्या करते हैं, इस प्लांटलेट को टेस्ट ट्यूब से निकाल कर और फिर हम इसको नेचुरल एनवायरनमेंट में, नेचुरल एनवायरनमेंट में यानी फील्ड में, ज़मीन पर या किसी भी गमले में, पॉट में, उसको हम इस प्लांटलेट को लगा देते हैं। तो क्या होता है, ये प्लांटलेट को जब हम ट्रांसफ़र करते हैं सॉइल में या पॉट में, तो उसकी क्या हो जाती है, नेचुरल ग्रोथ हो जाती है। तो ये पूरा जो स्टेप्स थे ये क्या थे, माइक्रो प्रोपोगेशन मेथड में जो भी स्टेप यूज़ हो रहे थे ये फाइव स्टेप्स थे।
नेक्स्ट अब हम बात करते हैं एडवांटेजेस क्या है, क्या फ़ायदा होता है माइक्रो प्रोपोगेशन यानी TISSUE CULTURE का, क्यों इसको यूज़ किया जाता है। सबसे पहला फ़ायदा ये है, small span of time, unlimited number of plants can be produce. कह रहे हैं कि ये एक ऐसा मेथड है जिसमें कम समय में हम क्या कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट को डेवलप करा सकते हैं। जैसे कहने को हम कह सकते हैं कि जैसे आपके पास कोई भी रोज़ की स्टेम है, अगर आपके पास रोज़ की एक स्टेम है, मार्कर लाइक है, तो इसको अगर जब आप सॉइल में लगाएंगे तो क्या होगा, कुछ दिन के बाद इसमें से सिर्फ एक ही पौधा डेवलप होगा। फिर मान लेते हैं 15 दिन के बाद एक पौधा डेवलप हुआ। पर माइक्रो प्रोपोगेशन टेक्निक की वजह से हम क्या कर सकते हैं, इस पार्ट के हम अगर 100 टुकड़े कर दें या 50 टुकड़े कर दें और उनको टेस्ट ट्यूब में रख देते हैं तो आफ्टर 15 डेज़ के टाइम 50 टुकड़े करेंगे तो 50, अगर 50 आपने टुकड़े करें, 50 पार्ट्स करे हैं, तो ये 50 पार्ट्स क्या होंगे, 15 डेज़ के बाद क्या हो जाएंगे, ग्रो करना स्टार्ट हो जाएंगे। अगर इस मेथड का यूज़ नहीं करते हैं आप, नेचुरली अगर आप एक स्टेम लगाते हैं तो एक ही पौधा डेवलप, तो कम समय में ज़्यादा प्लांट को डेवलप करने के लिए हम लोग माइक्रो प्रोपोगेशन टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं। तो ये क्या है, इसकी एडवांटेजेस हैं। They are disease free plants. तो जो भी प्लांट्स होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, डिजीज़ फ्री होते हैं, और जो भी हमारे प्लांट क्या होते हैं, डिजीज़ फ्री होते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की। डिसएडवांटेजेस क्या है, इट इज़ एक्सपेंसिव मेथड, ये बहुत ही महंगा मेथड है, एक्सपेंसिव है। Need sterile condition for proper growth, proper growth के लिए हमको क्या चाहिए, न्यूट्रिएंट मीडियम की नीड होती है, तभी इन प्लांट्स को हम डेवलप करा सकते हैं। तो ये मेथड जो है इसके लिए बहुत एक्सपेंसिव है, तो इसमें कोई भी फार्मर जो है नेचुरली इसकी ग्रोथ नहीं कर सकता है, इसकी ग्रोथ जो है लैब में ही हो सकती है। तो ये टॉपिक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इसका इस्तेमाल जो है आजकल बहुत ज़्यादा लैब्स में हो रहा है, बायोटेक्नोलॉजी की लैब्स में, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो इस टॉपिक को आप विद डायग्राम बहुत अच्छे से तैयार करें और ये 3 और 4 मार्क्स का पूछा जाता है एग्जाम में। Thank you.